नमस्कार। सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में एक बार पुनः आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं हूँ भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक अपने ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। एक सुंदर सी मेल हथेली, आप पुरुष जातक हैं और आपकी रियल हथेली मेरे सामने विवेचना के लिए आ रखी है। थोड़ी सी कुछ चीज़ें देखें, देखेगा आप अपनी हथेली को थोड़ा बारीक से देखें और जब आपकी हथेली इस प्रकार से लंबाई कम हो और चौकोर किस्म की ज़्यादा हो, एक दूसरा आपका जो मुख्य ग्रह है, जो हमारी हथेली में बैठने वाले प्रथम आचार्य ग्रह हैं देवगुरु बृहस्पति, ये इस प्रकार से अनबैलेंस हथेली में हो। जो हमारे धन का ग्रह है, हमारे को ब्रांड बनाने वाला ग्रह है, हमारे जीवन में बहुत बड़ी तरक्की देने वाला ग्रह है, हमारे जीवन में कार्यों को बनाने वाला ग्रह है आपका सूर्य, ये इस प्रकार से कमजोर हो। और उसमें से सबसे बड़ी बात, अगर आपकी हथेली में जो ये निम्न मंगल है, यहाँ से कोई रेखा इस प्रकार से निकल रही हो बीचों बीच और इस प्रकार से जीवन की लकीर को काट रही हो, मस्तिष्क की रेखा को काट रही हो या थोड़ा सा टच कर रही हो और करियर और धन की रेखा को काट रही हो, तो ये जीवन काल में संघर्षों की निशानी है। ये जीवन काल में आर्थिक रूप से दरिद्रता की ओर धकेलने वाली निशानी है। ये कर्जे की निशानी है, वो भी छोटा मोटा कर्जा नहीं, भयंकर कर्जे में डूबने की निशानी होती है। ठीक है ना? अब क्या हाथ देखा और ये चीजें जीवन में देखे घबरा गए? नहीं, इसको उल्टा करना है। ये तकलीफ दे रहे हैं, अब आपको ऐसा करना है कि ये हमारे लिए काम करे, हमारे लिए धन लाएं, हमारे लिए खुशियां लाएं, जिससे मन प्रसन्न रहे, खुशनुमा जीवन में माहौल बना रहे, हम जीवन में एक प्रतिष्ठित आदमी के तौर पे उभरे, समाज हमें हमको जाने, देश हमें जाने, विदेश वाले हमें जाने, कहीं ना कहीं हमारे द्वारा ऐसा कार्य हो। अब काम आप कहेंगे ये कैसा हो सकता है? ये हो सकता है, ये हंड्रेड परसेंट हो सकता है, क्योंकि आपके अंदर ऐसी शक्तियां हैं कि जो ब्रह्मांड की तरंगों को अपनी ओर खींचती हैं और ब्रह्मांड आपके लिए कार्य करता है। ये आप कर सकते हैं और बड़ी सरलता से कर सकते हैं। थोड़ा अनुशासन रखिएगा।
और थोड़ा विधि पूर्वक क्रियाओं को करिएगा, यही चीज मैं आपको दूंगा। अब यहाँ पे सबसे पहले देखिए, आपकी हथेली में बुद्धादित्य राजयोग बना हुआ है, ठीक। अगर जो मैंने लक्षण कहे, ये लक्षण अगर आप ठीक कर लें समय पे, निश्चित तौर पे आपको जीवन में बहुत बड़ा लाभ होगा। लेकिन एक बार पुनः कह रहा हूं मैं, लाभ तो होगा, लेकिन जो भाग्योदय की स्थिति आपके जीवन में आ रही है, ये 36 ईयर में आ रही है। आपका पूर्ण भाग्योदय 36वें वर्ष में होगा, उससे पहला पूर्ण भाग्योदय नहीं है। दूसरा, आपके जीवन में जो बहुत बड़ी तरक्की के योग दिखाई देंगे, वो जीवन काल के 41 से दिखाई देंगे। आपके जीवन में जो दोबारा भाग्योदय है चंद्रमा के कारण, शनि के कारण, ये जीवन में भाग्योदय की स्थिति आ रही है दोबारा 45वें वर्ष में। आपके जीवन में तीसरा भाग्योदय का काल आ रहा है सत्तावनवें वर्ष में। बहुत लकी हथेली है आपकी। लेकिन 36वें वर्ष से पहले का जो समय है, ये आपको थोड़ा सा अपने जीवन में मजबूती लाके संघर्षों को झेलना है। Thirty six, thirty five year तक आपके जीवन में बहुत बड़ा कुछ नहीं है। जैसे ही आपके जीवन में 36वां वर्ष आएगा, आप 36वें वर्ष में प्रवेश कर लेंगे, आप अचानक ही अपने जीवन काल में बड़े स्तर की ओर चलना शुरू कर लेंगे। ये यकीनन आपकी हथेलियों में स्पष्ट लिखा हुआ है। और आपके जीवन का एक बहुत बड़ा दौर है 41 से लेके 45वें वर्ष का। वो किस कारण से है देखिएगा। यहाँ पे यह चंद्रमा और शनि और करियर और धन की रेखा के कारण से क्या होगा, कैसे होगा, ये पूरा समझ लो आप, ठीक है ना। मैं बहुत आगे की बात बता रहा हूँ, आप कहेंगे यार तब तक पता नहीं क्या होगा। नहीं, देखिएगा, थोड़ा समझिएगा, बहुत अच्छा होगा आपके जीवन में जो होगा। चंद्रमा से धीरे धीरे रेखा निकल रही है, अपने गंतव्य स्थान की ओर बढ़ रही है। सिर्फ आपको एक ही काम करना है, क्योंकि यहाँ पे एकाएक ये हृदय की रेखा पे मिल रही है, आगे नहीं बढ़ रही है। बस एक उपाय दूंगा आपको, ये करियर और धन की रेखा को आपको मजबूत करना है। इसी से आपका बृहस्पति मजबूत होगा, इसी से आपका सूर्य मजबूत होगा, और इसी से आपकी हथेली में जो राहु का प्रभाव, क्रूर प्रभाव पड़ रहा है, ये खत्म होगा, केवल एक उपाय से। और ये उपाय आपको 3 से 4 महीने तक लगातार करना है। फिर क्या होगा, 36 की एज से आपके जीवन में बड़ा बदलाव दिखाई दे रहा है। और ये जो प्रभाव आपके जीवन में है, ये अभी 2.5 वर्षों तक का है।
ढाई वर्षों तक आपको ऐसा लगना है कि ये मैं परीक्षा पास कर रहा हूँ और पूरे उपाय नियम से करने हैं। ढाई वर्षों के बाद इनका परिणाम जबरदस्त रूप में आएगा, ठीक है। लेकिन 41 से 45 के बीच जो बहुत बड़ा गोल्डन टाइम है उसमें क्या हो रहा है देखिएगा। चंद्रमा से निकल कर ये अपने गंतव्य स्थान तक पहुंच रहा है। आपको 41 ईयर से, इसकी शुरुआत पहले भी हो सकती है, लेकिन मैं 41 ईयर से जो एक्यूरेट आपकी हथेली दिखा रही है वो कह रहा हूँ। प्रत्येक दिन आपके पास धन आएगा। कितना आएगा ये प्रैक्टिकल है, देखिएगा आप, 100% होगा ये। हाथ की रेखाएं 0.1% भी किंतु परंतु नहीं बोलती हैं, संभावनाओं को नहीं बताती है, ये होगा उस चीज को एक्यूरेट बताती है। इसीलिए तो palmistry जो ज्योतिष है वो सबसे ऊपर की श्रेणी में है, क्योंकि ये प्रैक्टिकल रूप में आपको भी दिखता है। हथेली, हाथ की रेखाएं कोई झूठ नहीं बोल सकता है। आपके हाथ में देख के आपको बताता है। आप उस चीज़ को गूगल भी कर लेते हैं, उस चीज़ को पुस्तकों में भी पढ़ सकते हैं। गूगल से अच्छा अगर आप पुस्तकों को पढ़ें तो आपको स्पष्ट दिखाई देगा और जीवन में प्रैक्टिकल इन चीज़ों को आप देखेंगे। 41 से 45 के बीच में <coughs> सॉरी, प्रत्येक दिन आप धन कमाएंगे। कितना कमाएंगे? अपनी मस्तिष्क शक्ति और योग्यता के अनुसार, लेकिन कमाएंगे जबरदस्त। उसके बाद तो निरंतर है, भाग्योदय है 45 में फिर, ठीक है ना। अगर आप बहुत लंबे समय से सोच रहे हैं कि मेरे पास एक लग्जरी वाहन होना चाहिए या उनका एक जखीरा खड़ा होना चाहिए, लेकिन मसक के रह जाते नहीं हो पाता है सपोज, तो 41 से 45 का वो समय है जब आप अपना मनपसंद वाहनों को खरीदेंगे अपने खुद की कमाई से। तीसरा, अगर लाख प्रयास करने पर भी आप अपने घर का सुख प्राप्त नहीं कर पा रहे हैं, यकीन मानिएगा जीवन में 41 से 45वें वर्ष का वो दौर है, वो गोल्डन अपॉर्चुनिटी आपके अंदर है, आप अपने घर का सुख प्राप्त कर लेंगे या उसकी नींव रख लेंगे। अगर आप बहुत लंबे दौर से सोच रहे हैं कि कोई बिजनेस खड़ा किया जाए, व्यापार किया जाए, नौकरी से ऊब गए हैं, नौकरी नहीं हो पा रही है या अन्य कार्य में कोई बरकत नहीं आ रही है और नहीं कर पा रहे हैं, तो 41 से 45 का वो समय आपके जीवन में है। निश्चित तौर पे एक बहुत बड़ा बिजनेस आप खड़ा करेंगे इस दौरान।
उसको नया आयाम देंगे। अगर पहले से बिजनेस है लेकिन लाख चाहने के बाद भी उसका विस्तार नहीं कर पा रहे, उसका फैलाव नहीं कर पा रहे, उसको एक ब्रांड बनाकर नहीं उभार पा रहे, तो 41 से 45 का वो समय आपके जीवन में है जब आप उसको विस्तार भी देंगे, उसका फैलाव भी करेंगे और निश्चित तौर पे जो है बड़ा लाभ भी होगा। दूसरा बात, ये रेखा आपको आगे चलकर मस्त मौला बना लेगी, क्योंकि चंद्रमा और शनि का दोनों का प्रभाव पड़ रहा है। मस्त मौला रहेंगे, हमेशा आपके जीवन में खुशनुमा चेहरा रहेगा आपका, हंसता हुआ खिलता हुआ चेहरा रहेगा आपको। लोग कहेंगे यार व्यक्ति बहुत सेंस ऑफ ह्यूमर व्यक्ति का बहुत अच्छा है, दिल का बहुत अच्छा है व्यक्ति, बड़ी मान प्रतिष्ठा भी आपको मिलेगी, बड़े सम्मान की नज़रों से दुनिया आपको देखेगी, ये निश्चित है। एक अलग प्रकार के इंसान हैं आप, लेकिन अंदर से आप बहुत ज़्यादा भावुक भी होंगे, बहुत ज़्यादा कल्पनाशीलता आपके अंदर जीवन में रहेगी। और प्रारंभिक दौर आपका 36 वर्ष के पहले का जो समय है, कई बार आपको संघर्षों का सामना करना पड़ेगा, कई बार उतार चढ़ाव आपको झेलने ही पड़ेंगे, चाहे आप कुछ भी कर लो, कुछ भी कर लो, यज्ञ कर लो, अंगूठियां पहन लो, कितनी भी महँगी महँगी, कितने भी बड़े एस्ट्रोलॉजर के पास जाके आप कितनी भी महँगी, कितनी भी ओरिजिनल अंगूठी पहनो, कितनी भी अच्छी जनरेट की हुई पहनो, तब भी संघर्ष खत्म नहीं होगा, उतार चढ़ाव खत्म नहीं होगा, कई बार अस्थिरता का सामना 36 से पहले खत्म नहीं होगा। ये आपकी हथेली स्पष्ट कह रही है। लेकिन एक प्राकृतिक उपाय मैं दे रहा हूं आपको, यकीन मानिएगा कहीं ना कहीं जीवन में आपको इसका असर ढाई वर्षों के बाद से जबरदस्त रूप में उभरेगा, ठीक, यकीनन कह रहा हूं। और देखिएगा, एक बहुत बड़ी चीज मैं बता रहा हूं, आप अपनी जो है हृदय रेखा को देखें, अपनी मस्तिष्क की रेखा को देखें, अपनी जीवन की रेखा को देखें और अपनी करियर और धन की रेखा को देखें। यहाँ पे एक अर्ध विकसित, पूरा ही विकसित हो रहा वैसे एम का निशान बन रहा है। ये क्या कह रहा है? ये स्पष्ट रूप से कह रहा है, देखिएगा मैं अभी आपके अगले चीज़ों पे भी आऊँगा कि आपके जो पंचभूत हैं, फाइव एलिमेंट जिनको कहते हैं, ठीक है ना, जिनसे शरीर बना हुआ, आपके शरीर के जो अष्टाचक्र हैं, आपके शरीर के जो पंच महाकोश हैं, जो नवद्वार हैं, ठीक है ना, अगर इन सब के अनुसार अगर हम देखें तो आपके जो इष्ट हैं, जो आराध्य देव हैं, वो भगवान शंकर हैं, देवादिदेव महादेव हैं। जो आपकी अधिष्ठात्री देवी हैं वो माँ पार्वती हैं। भगवती की किसी भी रूप की आप आराधना कर सकते हैं। और आप भगवान शंकर के, आशुतोष के और माँ भगवती के जितनी ज़्यादा समर्पण की भावना रहेंगे, जितनी आराधना करेंगे, उतना ही जीवन में आपको यकीनन दिव्यता और भव्यता की प्राप्ति होगी। कितनी होगी ये डिपेंड करेगा आपका समर्पण किस प्रकार का है, उसकी क्वालिटी क्या है। लेकिन निश्चित तौर पे भगवान शिव की आपके ऊपर बहुत बड़ी कृपा है। ठीक, अब अभी की स्थिति अगर मैं देखूँ तो यहाँ पे जो आपकी इंडेक्स की फिंगर है उसके नीचे का भाग देखो तो ये पूरी तरह से यहाँ पे ऊर्जा रिलीज नहीं कर पा रहा है। ठीक है ना, साधारण अवस्था में बैठे हुए हैं और इस अवस्था में ये आपके अंदर साधारणता देता हुआ दिखाई दे रहा है, सामान्य व्यक्तित्व देता हुआ दिखाई दे रहा है। हाँ, नैसर्गिक गुण रहेंगे, हंसमुख स्वभाव रहेगा, दयालुता रहेगी, दूसरों की मदद करने की भावना भी रहेगी। ठीक है ना, आर्थिक पक्ष भी बहुत ज़्यादा डवाडोल नहीं जाएगा। यहाँ पे राहु है तो कह नहीं सकता हूँ डवाडोल नहीं जाएगा, हो सकता कर्जे में डूब जाए व्यक्ति, ऐसी भी स्थिति है। लेकिन यश प्राप्ति, प्रतिष्ठा की प्राप्ति के लिए मन में झुकाव ज़्यादा बन जाएगा और एक स्वतंत्रता और लीडरशिप की चाह रखने वाला, नेतृत्व की चाह रखने वाला व्यक्तित्व बन जाएगा। अब देखिएगा, ये जब इस प्रकार से होता है किसी भी व्यक्ति की हथेली में, चाहे आप महिला हो या पुरुष हो, ठीक है ना, तो क्या होता है कि आपके पास चाहे कितना भी अच्छा नॉलेज है, चाहे कितना भी अच्छा ज्ञान हो, उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए ये प्लेटफॉर्म नहीं देता है। आपको भी उस प्रकार से प्लेटफॉर्म नहीं मिल रहा है जिस प्रकार से आपके अंदर एक नॉलेज है, एक ज्ञान आपके अंदर है। और ख़ास करके बृहस्पति से संबंधित क्षेत्रों में, चाहे शिक्षा का क्षेत्र हो, चाहे इंजीनियरिंग का क्षेत्र हो, चाहे चिकित्सा का क्षेत्र हो, चाहे मैनेजमेंट का क्षेत्र हो, चाहे वाणिज्य का क्षेत्र हो या कानून का क्षेत्र हो, इन क्षेत्रों में व्यक्ति को पूरी तरह से जो है सफलता नहीं मिल पाती है। ऐसे में वैवाहिक जीवन के जो चरम सुख का भोग है उसके बीच में परिस्थितियां ये अभी ढाई वर्षों तक कहीं ना कहीं खड़ी करने की कोशिश कर रहा है। संतान को लेके भी थोड़ी सी चिंताएं रह सकती हैं, होगा तो कुछ नहीं, लेकिन हल्की फुल्की मन के अंदर चिंताएं बना के रह सकता है। पैतृक संपत्ति होगी तो अभी ढाई सालों तक, ढाई वर्षों तक उसका फ़ायदा नहीं मिलेगा। और इस ढाई वर्षों में अगर प्रॉपर्टी खरीदने की सोच रहे हैं तो बिल्कुल भी ना खरीदें। वो प्रॉपर्टी किसी न किसी लफड़े में फंस सकती है और आपको लंबे दौर तक उसकी पीड़ा रह सकती है, तनाव रह सकता है और डिप्रेशन में आप जा सकते हैं, तो उस तरफ ना जाएं। ऐसे में धन के मामले में अभाव की स्थिति रहेगी, क्योंकि बृहस्पति बहुत ज़्यादा यहाँ पे डाउन स्थिति में है और बहुत ज़्यादा पूजा पाठ करने पर भी इष्ट कृपा नहीं मिल पा रही है। आपके घर में जो बुजुर्ग हैं उनके साथ संबंध अच्छे रखिएगा, ये बुजुर्गों के साथ संबंध खराब होने की स्थिति को ला सकता है या बुजुर्गों की वजह से भी जीवन में परेशानी आ सकती है। और जो तरक्की का मामला है, तरक्की मिलनी थोड़ी मुश्किल दिखाई दे रही है दो से ढाई वर्षों तक, ठीक है ना। बस गुजारा चलता रहेगा, ये बहुत अच्छा है, लेकिन उपाय दूंगा, जरूर करें, आपको लाभ होगा। देखिएगा, जब भी गुरु इस प्रकार से होता है ना, तो जो वास्तविक सुख हैं, जो मनुष्य जीवन के लिए चाहिए ही चाहिए, उन सुखों में कमी आती है। और ऐसे में एक अच्छी सलाह देने वाला व्यक्ति जिसको गुरु कहते हैं नहीं मिल पाता है और कहीं ना कहीं जीवन में बड़ा संघर्ष करना पड़ता है, ठीक है ना। कभी-कभी ऐसा व्यक्ति अपने आप को अकेला भी महसूस करता है और शारीरिक या मानसिक स्वास्थ्य में भी प्रभाव ऐसे में पड़ता है। दूसरी बात है, इसके साथ अगर राहु की रेखा आ जाए, जैसे आपके हाथ में है, तो यहाँ पे देखेंगे तो सबसे पहले क्या हो रहा है कि ये जीवन की लकीर को काट रहा है। तो सबसे पहले मुश्किल आपके जीवन में जो आ रही है वो आ रही है कि जीवन में कदम कदम पर आपको मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। फिर यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, ये आपके करियर और धन की रेखा को काट रही है। तो पैसे रुपए को लेके, रोटी रोजगार को लेके, आजीविका को लेके हर जगह ये भयंकर उतार चढ़ाव दे रही है। फिर देखेंगे तो ये मस्तिष्क रेखा को टच कर रही है, तो ये जीवन में लगातार चिंताएं दे रही है, डिप्रेशन की स्थिति खड़ी कर रही है। दिन रात आपका जो मस्तिष्क है वो कहीं ना कहीं थकता हुआ दिखाई दे रहा है। तीसरी चीज अगर आप देखेंगे, यहाँ पे एक गुणा का चिन्ह बन रहा है। देखिएगा, ये बड़ा खराब माना जाता है। क्या होता है ऐसे में, जब ये गुणा का चिन्ह बन जाता है तो अगर आप नौकरी कर रहे हैं तो नौकरी वगैरह में अड़चने आती हैं। आप अपने आप को खपा तो लेते हैं लेकिन आपको ग्रोथ नहीं मिल पाती है। कई बार नौकरी छूट जाती है। अगर आप व्यापार कर रहे हैं तो व्यापार में अचानक ही भयंकर उतार चढ़ाव आने शुरू हो जाते हैं, आपका नुकसान होने बैठ जाता है और कहीं ना कहीं कई बार व्यापार बंद हो जाता है। अगर इष्ट कृपा की वजह से थोड़ा आप इससे बच गए तो फिर ये धन हानि कराता है, व्यक्ति को कर्जे के दलदल में फंसा लेता है और उस दलदल से बाहर निकलना मुश्किल हो जाता है। यही यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अगर ये चीज़ें नहीं हुई हैं, शुक्र करो जीवन में कर्जा हो जाए। अगर राहु आ गया, आपके जीवन में कर्जा है, तो अपने को खुशनुमा, खुशनसीब मान लो, क्योंकि आपके ऊपर इष्ट कृपा है। अगर कर्जा नहीं है और कोई नुकसान भी नहीं हुआ धन का, या व्यापार इत्यादि में, नौकरी इत्यादि में नुकसान नहीं हुआ, तो बड़ा सतर्क रहिएगा। फिर क्या होता है, करा किसी ने भरा किसी ने, ठीक है ना, ये बेमतलब का आपको फंसा लेता है, कोर्ट कचहरी का मामला आ जाता है और व्यक्ति की चप्पलें घिस जाती हैं, लेकिन मामला सॉल्व नहीं हो पाता है। अगर किसी के जीवन में मानो इन सब में कुछ नहीं हुआ है, तो फिर और भी जो है सावधान रहना चाहिए। क्या होता है फिर कि रहस्यमय बीमारी व्यक्ति को पकड़ लेती है, पता नहीं चलता है बीमारी आई कहाँ से है, इसका इलाज क्या है, और लंबे दौर तक ये बीमारी व्यक्ति को परेशान करती है, धन हानि कराती है और बहुत ज़्यादा समस्याओं में डाल देती है। कभी-कभी जो मैंने प्रैक्टिकल रूप में देखा, परिवारजनों को लेके भी चिंताएँ ऐसे में हो जाती है, कई बार ये चीर फाड़ करवा लेती है, ऑपरेशन वगैरह, ठीक है ना। तो यहाँ पे आपके बृहस्पति के साथ राहु आ गया है, तो ये कहीं ना कहीं चीज़ों को उल्टा कर रहा है। अब इसके साथ एक और चीज़ देखेंगे, यहाँ पे सूर्य भी कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा कमज़ोर है। देखिएगा, जब सूर्य इस प्रकार से कमज़ोर होते हैं ना, तो कोई भी काम आपका बनता नहीं है। आप जितना भी प्रयास कर लो, जितना भी मेहनत कर लो, जितने भी जो है चीज़ों को कर लो, लेकिन आपके काम नहीं बन पाते हैं, ठीक है ना, अधूरे में रह जाते हैं, आपको संघर्षों का सामना करना पड़ता है। धन के मामले में भी आप कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं। यहाँ पे अगर शनि के ये उठा हुआ हो तो ये बेवजह की चिंताएँ आपको देता है। कई बार कोई ना कोई वजह बना लेता है जो लगातार तनाव की स्थिति में व्यक्ति को रखे और सुबह उठने में आलस्य दे। यहाँ पे शनि अगर बहुत ज़्यादा नीचे बैठ जाए तो लगता है कि व्यक्ति मुझे धोखा दे रहे हैं, ठीक है ना, और कार्यों में आपकी असफलता का ये द्योतक होता है। अब आपने वास्तव में करना क्या है जिससे इन चीज़ों के लिए आप उठे और जो आपके हाथ में राजयोग बन रहा है उसकी प्राप्ति करें। देखिएगा, सबसे पहले आपको क्या करना है, दिव्य सूर्य क्रिया करनी है, फिर दिव्य योग ध्यान क्रिया करनी है। ये तीन तीन महीने का उपाय है और तीन से छः महीने तक का एक मैं रात्रि के समय का महालक्ष्मी का उपाय दे रहा हूँ, ऐश्वर्य लक्ष्मी का उपाय दे रहा हूँ, उसको जरूर करें जिससे कर्जे से भी निजात हो जाए।
आपको, और कहीं ना कहीं अच्छा धन, प्रतिष्ठा और मान सम्मान आपको प्राप्त हो, जिससे आरोग्य की प्राप्ति हो, स्वास्थ्य बहुत अच्छा रहे, आयुष बहुत अच्छा रहे और पारिवारिक सुख आपको जीवन में और कुटुंब का सुख भोगने को मिले। यहाँ पे देखेंगे तो ये उंगली पूरी तरह से झुकी हुई है इस उंगली की तरफ। धन कमाने की ललक जबरदस्त रहेगी, आगे जाके इसका फायदा भी होगा। यहाँ ये इसके पहले पौरवे तक पहुँच रही है। यकीन मानिएगा, समय आने पर अगर आप व्यापार करते हैं तो एक उत्कृष्ट व्यापारी रहेंगे। नौकरी कर रहे हो, चाहे प्राइवेट हो या सरकारी हो, एक बड़ा पद आपको मिलेगा, उच्च वर्ग का व्यक्तित्व रहेगा, अच्छी कामयाबी को आप प्राप्त करेंगे। दो कारणों से, एक तो अपने बलबूते पे कुछ करने वाला जो गुण आपके अंदर है उसके कारण आप सफल होंगे। दूसरा, आपकी जो कम्युनिकेशन स्किल्स है वो डेवलप हो रही है, उसके कारण आप सफल होंगे। ये उंगली पूरी तरह से झुक रखी है इसकी तरफ। यश पाने की इच्छा हमेशा रहेगी, नेम फेम पाने की इच्छा रहेगी और एक ब्रांड बनकर उभरने की नेचुरल इच्छा रहेगी। ये दोनों बराबर हैं, दोनों मिडिल फिंगर से छोटी हैं। धन और यश की भूख है, पैसा और सम्मान जीवन के लिए बहुत जरूरी हो गया है और जीवन का इस समय मुख्य लक्ष्य भी यही दिखाई दे रहा है। यहाँ पे गैप है दोनों के बीच में। जब जब आपकी जन्म कुंडली में शनि साढ़े साती में होंगे, ढैया में होंगे, बकरी अवस्था में होंगे, तब तब इसका प्रभाव आपके जीवन पर गहरा और लंबा पड़ेगा। कितना पड़ेगा ये आपके कर्माज के ऊपर डिपेंड है, लेकिन क्या पड़ेगा ऐसे में कई बार आप दुखी से हो जाएँगे, कई बार सब कुछ होते हुए भी खुशियों में थोड़ी सी कमी रहेगी। धार्मिक भावनाएँ बहुत अच्छी रहेंगी, ईश्वर में विश्वास बना रहेगा, अपने आराध्य के प्रति समर्पण की भावना रहेगी। कैसी भी स्थिति हो, आराध्य से समर्पण की भावना या विश्वास नहीं डगमगाएगा। कुछ ज़्यादा मेहनत और परिश्रम करने के बाद ही चीज़ों में सफलता मिलेगी। कई बार दौड़ा धूपी का काम भी करना पड़ेगा, लेकिन बड़ी स्थिति की सफलता दिखाई दे रही है। हृदय रेखा देखें, बहुत अच्छी स्थिति में है। यहाँ पे देवगुरु बृहस्पति से मिल रही है। आगे 36 ईयर से विशेषकर आप चाहे व्यापार करें जीवन में, चाहे नौकरी करें, चाहे और भी काम करें, समाज में एक अच्छा जीवन जीना शुरू कर लेंगे। मस्तिष्क की रेखा देखें तो एक क्रिएटिव व्यक्तित्व रहेगा। लंबी और हवाई यात्राओं का शायद मौका बहुत अच्छा मिलेगा, जिससे मन प्रसन्न रहेगा, खुशनुमा माहौल बना रहेगा और बौद्धिक स्तर बेहतरीन रहेगा। जीवन की रेखा देखें तो इस प्रकार से यहाँ पे एक दूसरे को सपोर्ट कर रहे हैं, तो निश्चित तौर पे जीवन में बड़ा लाभ दिखाई दे रहा है और परिवार के प्रति समर्पण की भावना रहेगी। करियर और धन की रेखा के बारे में मैंने विस्तार से आपको बता दिया है।
एक सुखद जीवन जीने की चाह रहेगी और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व रहेगा। जहाँ पे हमारी जीवन रेखा और मस्तिष्क रेखा है, उसके बीच में एक बड़ा ज्वाइंट दिखाई दे रहा है। ये तो निश्चित है कि जीवन में आप एक प्रेशर के ऊपर बहुत ज़्यादा रहेंगे। आपके ऊपर पारिवारिक जिम्मेवारियाँ बहुत ज़्यादा रहने वाली हैं, ये इसको इंगित कर रहा है। आप स्वच्छंद उड़ना तो चाहेंगे, लेकिन कुछ एक जिम्मेवारियाँ या कुछ एक चीज़ों के कारण उस प्रकार से स्वतंत्र नहीं उड़ पाएँगे। हाँ, आपका जो लगभग 35 ईयर तक का जो प्रारंभिक दौर है, उसमें कई बार आपको संघर्षों का सामना करना पड़ेगा, कई बार उतार चढ़ाव झेलने पड़ेंगे, कई बार हो सकता है अस्थिरता का सामना भी करना पड़े, लेकिन उसी संघर्ष के बलबूते आगे चलकर आप हर सुख को पाएँगे और हर सुख का भोग भी करेंगे। शुक्र की स्थिति देखें बहुत अच्छा है, पीछे की ओर झुक रहा है, घूमने फिरने के बहुत ज़्यादा शौकीन रहेंगे और शौक पूरा होगा, जिससे मन प्रसन्न रहेगा, खुशनुमा माहौल बना रहेगा। इसमें अगर देखें वर्टिकल रेखाएँ उभर रही हैं, आगे चलकर कार्य के प्रति जुझारूपन बहुत ज़्यादा रहेगा। जिस कार्य को हाथ में ले लेंगे जब तक पूरा नहीं होता उसको छोड़ेंगे नहीं, और यही चीज़ आपको आगे चलकर बड़ी कामयाबी दिलाएगी। शुक्र का पर्वत बहुत अच्छा है। जब आपका बृहस्पति अपने स्तर पे आ जाएगा, आपको निश्चित तौर पे बड़ा अच्छा सुख मिलेगा। निम्न मंगल देखें ज़्यादा उभरा हुआ है, क्षण भंगुर वाला गुस्सा या तनाव हावी हो सकता है। इसको कम करने के लिए दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूँ, इसमें इसका उपाय दे रहा हूँ, जरूर करें, आपको लाभ होगा। ऊपरी मंगल बहुत अच्छा है, आपका जीवन में पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा और एनर्जेटिक स्वभाव बना रहेगा। इसके बारे में, इसके बारे में और इसके बारे में मैंने बता दिया है। बुध भी धीरे धीरे अच्छी स्थिति में आ रहा है। थोड़ा हरी सब्जी है, हरे फल हैं और हरी दालों का जीवन में ज़्यादा यूज करें इन चीज़ों को। और एक हरा रुमाल अपनी जेब में या ऑफिस के बैग में ज़रूर रखें, इसको इस्तेमाल ना करें, केवल जो है एक सिंबल के तौर पे रखें। अगर परफ्यूम से एलर्जी नहीं है तो नहाने के बाद चंदन का परफ्यूम तीन महीने तक ज़रूर लगाएँ। और जो है हो सकता है तो बुधवार को महीने में एक या दो बार गाय माता को हरा चारा जरूर खिलाएँ, आपको इसका बड़ा लाभ होगा। चंद्रमा आपका धीरे धीरे अच्छा हो रहा है और इसका लाभ आपको आगे चलकर बड़ा अच्छा मिलेगा। के तो अभी थोड़ा सा जो है इनके साथ मिलकर आपको चिंताएँ दे रहा है, लेकिन जो क्रियाएँ मैं दे रहा हूँ उनसे आपको बड़ा लाभ होगा। देखिएगा क्या दूँगा मैं आपको। एक दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूँ, एक दिव्य योग ध्यान क्रिया दे रहा हूँ और एक महालक्ष्मी का मैं आपको उपाय दे रहा हूँ। उन चीज़ों को जरूर करें, बहुत जल्दी आपको अच्छा लाभ दिखाई देगा।
देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है और उपाय में विधिवत तरीके से लिख करके ऑडियो के माध्यम से भेज रहा हूँ। आप करने की कोशिश करें, निश्चित ही इसके परिणाम आपको बेहतर दिखाई देंगे। तो इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।